गोविंद सहाय का घर स्वामी के रहने के लिए भी असुविधाजनक हो गया था और उनसे मिलने आने वालों के लिए भी। वहाँ दस बारह से अधिक लोग नहीं बैठ सकते थे और डॉक्टर लश्कर तथा जमालुद्दीन का प्रचार कुछ ऐसा था कि स्वामी के दर्शन करने आने वाले तथा उनसे चर्चा करने वाले लोगों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही थी। इससे स्वामी की किसी प्रकार की कोई दिनचर्या भी नहीं बन पा रही थी। वो बाजार से उठकर भी जैसे बीच बाजार में ही बैठे थे। किसी भी समय कोई भी आ धमकता था। कोई कंपनी बाग जा रहा होता तो स्वामी के दर्शन करने आ जाता। कोई राह चलता सुन लेता कि यहाँ कोई महात्मा ठहरे हुए हैं तो वो चरण धूलि लेने आ जाता। किसी को सत्संग का लोभ था, किसी को अपने रोग से मुक्ति चाहिए थी, किसी को कोई मनोकामना पूरी करवानी थी। आशीर्वाद तो सबको ही चाहिए था। अंततः उनके रहने की व्यवस्था पंडित शंभुनाथ के घर में की गई। शंभुनाथ अलवर राज्य के निवृत्त इंजीनियर थे। उनका मकान बहुत खुला था और घर के सदस्य बहुत कम थे। ये व्यवस्था स्वामी के लिए भी सुविधाजनक थी। प्रातः नौ बजे तक वो एकांत में रहे। नौ बजे लोगों से मिलने बाहर निकले तो देखा तीस बत्तीस लोग उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। जमालुद्दीन ने अपने दो मित्रों से परिचय कराया। स्वामी जी, हमारे ये दोस्त हैं, कुर्बान अली, ये शिया हैं और ये हैं मोहम्मद जावेद, ये कट्टर सुन्नी हैं। इन दोनों में बहुत मतभेद है। ये चाहते हैं कि आप स्पष्ट करें कि दोनों में से किसका धर्म सच्चा है। स्वामी हंसे, आपके अलवर में क्या कोई ऐसा कारीगर नहीं है जो पीतल और तांबे को भी ऐसा रंग दे कि वो देखने में लोहे जैसे लगे? है क्यों नहीं, हमारे यहाँ तो ऐसे ऐसे कारीगर हैं कि यदि ऐसा कर दिया जाए तो क्या वो पीतल लोहा हो जाएगा? स्वामी बोले, नहीं, लोहा होने के लिए तो लोहा ही होना चाहिए, दिखने को तो लकड़ी भी लोहे जैसी दिख सकती है। कुर्बान अली बोले, ठीक कहा कुर्बान अली, अल्लाह के प्यारे होने के लिए तो अल्लाह से प्यार करने वाला ही होना पड़ेगा। ऊपर से रूप चाहे कोई ओढ़ लो, नमाज के समय सजदा कर करके माथे पर बना ये निशान हो या पंडित का तिलक हो, ये तो संसार को दिखाने के नाम पर हैं।
स्वामी बोले, तो आपने ये भगवा क्यों धारण कर रखा है स्वामी जी? ये तो नामपट भी नहीं, पूरा का पूरा बोर्ड ही है। सबकी दृष्टि उधर उठ गई। एक देहाती सा व्यक्ति बड़े उजट भाव से कह रहा था। कोई भी समझ सकता था कि वो प्रश्न नहीं था, वो तो स्वामी को उनका दोष दिखाने का प्रयत्न था। एक प्रकार से पाखंड करने का आरोप ही था। कुछ लोग तत्काल उठकर उस ओर बढ़े, जैसे उसे उठाकर बाहर ही फेंक देंगे, किंतु स्वामी ने अपने हाथ के संकेत से उन्हें मना लिया। भगवा मैंने धारण किया है क्योंकि भगवा भिखारियों का वेश है। स्वामी बोले, मैं श्वेत वस्त्र धारण करूं तो कोई निर्धन मुझसे भिक्षा मांग सकता है? कई बार मेरे पास एक दमड़ी भी नहीं होती, ऐसे मैं उसे क्या दूंगा? संकट के घिरे व्यक्ति की फैली हथेली पर मैं कुछ ना रख सकूं तो मुझे कितना कष्ट होगा। किंतु इस भगवे वेश को देखकर कोई मुझसे भिक्षा नहीं मांगता। भिक्षुक को तो भिक्षा दी जाती है, उससे भिक्षा मांगी कैसे जाएगी? लगा वो दंड व्यक्ति शांत हो गया। जाने किस बात से उद्विग्न था वो। स्वामी के उत्तर से उसकी उद्विग्नता ही शांत नहीं हो गई, वो बहुत लज्जित भी लग रहा था। ये मत सोचना मेरे मित्र कि तुम्हें चुप कराने के लिए मैंने ऐसा उत्तर दिया है। स्वामी बोले, यही सत्य है। संन्यास ग्रहण करने से पहले आपकी जाति क्या थी स्वामी जी? सन्नाटा छा गया। ये प्रश्न तो किसी सन्यासी से पूछे जाने के योग्य नहीं था। जाने क्या बात थी, कौन से लोग आए थे? कायस्थ। स्वामी ने निष्कंप स्वर में उत्तर दिया। लगा सन्नाटा और भी गहरा हो गया। स्वामी ने न प्रश्न को टाला था, न ही स्वयं को श्रेष्ठ सिद्ध करने के लिए ब्राह्मण होने का स्वांग रचा था। उन्होंने स्पष्ट बता दिया था। इन प्रश्नों को छोड़िए स्वामी जी, इनका अध्यात्म या ईश्वर से क्या संबंध? डॉक्टर लश्कर ने कहा, कृपया बताएं कि भोजन में छुआछूत को मानने का क्या औचित्य है? प्रश्न तो प्रश्न ही होते हैं डॉक्टर साहब। अपने श्रोताओं द्वारा पूछे गए व्यक्तिगत प्रश्नों के उत्तर नहीं दूंगा तो उनके साथ संवाद कैसे हो पाएगा? स्वामी ने हंसकर कहा, खान पान में छुआछूत के विचार के कारण हिंदुओं का धर्म उनकी रसोई और बर्तन भांडों में ही सीमित हो गया है। स्वामी के स्वर की कटुता का अनुभव कोई भी कर सकता था। पर ऐसा क्यों?
श्रुति में एक बहुत प्रसिद्ध वाक्य है, आहार शुद्ध सत्व शुद्धि, सत्व शुद्ध ध्रुवा स्मृति। इसका अर्थ है, जब आहार शुद्ध हो जाता है, तब सत्व भी शुद्ध हो जाता है। सत्व शुद्ध होने पर स्मृति अर्थात ईश्वर स्मरण भी ध्रुव, अचल और स्थायी हो जाता है। तो फिर आहार संबंधी ये विचार श्रुति सम्मत हो गया, डॉक्टर ने कहा। पहली बात तो ये है समझने की कि इस शब्द यानी सत्व का अर्थ क्या है। स्वामी ने अपने श्रोताओं की ओर देखा। आप में से कोई बताना चाहे तो बताइए। नहीं स्वामी जी, आप ही बताइए। प्रायः लोग एक साथ बोल पड़े। सांख्य दर्शन के अनुसार इस देह का निर्माण तीन प्रकार के उपादानों से हुआ है। स्वामी ने रुककर पुनः कहा तो उनके स्वर में पहले की अपेक्षा अधिक बल था, जैसे अपनी बात को रेखांकित कर रहे हों। तीन प्रकार के गुणों से नहीं, तीन प्रकार के उपादानों से। सामान्यतः हम मान लेते हैं कि सत्व, रज और तम तीन गुण हैं, परंतु वास्तव में ये गुण नहीं, संसार के उपादान कारण स्वरूप हैं। आहार शुद्ध होने पर ये सत्व पदार्थ निर्मल हो जाता है। वेदांत मानता है कि जीवात्मा स्वभावतः पूर्ण और शुद्ध रूप है और वो रज तथा तम दो पदार्थों से ढका हुआ है। सत्व पदार्थ अत्यंत प्रकाश स्वभाव है। उसके भीतर से आत्मा की ज्योति जगमगाती हुई स्वच्छंदता पूर्वक उसी प्रकार निकलती है जिस प्रकार शीशे के भीतर से आलोक। यदि रज और तम पदार्थ दूर हो जाएं और केवल सत्व रह जाए तो आत्मा की शक्ति और पवित्रता प्रकाशित हो जाएगी और वो अपने को पहले से अधिक व्यक्त कर सकेगी। शुद्ध सत्व को प्राप्त करना ही वेदांत का एकमात्र उपदेश है। शुद्ध सत्व को आप समझ गए। अब शुद्ध आहार को देखें। ठीक है स्वामी जी। श्रुति कहती है कि आहार शुद्ध होने पर सत्व शुद्ध होता है। रामानुज ने आहार शब्द को भोज्य पदार्थ के अर्थ में ग्रहण किया है। उनके अनुसार ये आहार शुद्धि हमारे जीवन का एक मुख्य अवलंब है। आहार किन कारणों से दूषित होता है? किसी ने कुछ नहीं कहा। रामानुज मानते हैं कि तीन प्रकार के दोषों से आहार दूषित होता है। स्वामी ने बात आगे बढ़ाई। प्रथम है जाति दोष। भोज्य पदार्थों की जाति में प्रकृतिगत दोष, जैसे लहसुन तथा प्याज जैसे पदार्थों में तीव्र गंध।
तो गंध से किसी का क्या बिगड़ता है? वही व्यक्ति बोला जिसने भगवा धारण करने वाला प्रश्न पूछा था। स्वादिष्ट चीज को इतनी सी गंध के लिए छोड़ा तो नहीं जा सकता। स्वामी ने उसे बड़ी रुचि से देखा। तुम्हारा नाम क्या है मित्र? तुम्हारे प्रश्न खुरदुरे अवश्य हैं, किंतु सच्चे हैं। मेरा नाम धनराज है स्वामी जी। तो धनराज, स्वामी ने कहा, जो छोड़ते हैं वो केवल गंध के लिए नहीं छोड़ते। प्याज और लहसुन से रजत तत्व में भी वृद्धि होती है। जो रजोगुण से मुक्त होना चाहते हैं वो इन चीज़ों का सेवन नहीं करते। भोजन का दूसरा दोष स्वामी जी? दूसरा है आश्रय दोष। जिस पदार्थ को कोई दूसरा छू लेता है, छूने वाले के दोष से दूषित हो जाता है। दुष्ट मनुष्य के हाथ का भोजन तुम्हें भी दुष्ट कर देगा। मैंने स्वयं अनेक महात्माओं को उनके जीवन काल में दृढ़तापूर्वक इन नियमों का पालन करते हुए देखा है। भोजन देने वाले के यहाँ तक कि यदि कभी किसी ने भोजन छुआ हो तो उसके गुण दोषों को समझ लेने की उनमें यथेष्ट शक्ति थी। स्वामी बोले, किंतु मैं समझता हूँ कि आश्रय दोष का एक महत्वपूर्ण पक्ष है कि जिस पैसे अथवा साधन से वो अन्न प्राप्त किया गया है, वो पैसा कैसे अर्जित किया गया है। तुम लोग जानते ही हो कि महाभारत में भगवान श्री कृष्ण जब शांति वार्ता के लिए पांडवों के दूत बनकर हस्तिनापुर गए थे, उन्हें दुर्योधन ने भोजन के लिए अपने प्रासाद में आमंत्रित किया था, किंतु भगवान श्री कृष्ण ने उसका तिरस्कार कर महात्मा विदुर के घर भोजन किया था। क्यों किया था? वो तो जाति का कोई प्रश्न नहीं था। दुर्योधन के घर भोजन न करने के अनेक कारणों में एक कारण यही था कि दुर्योधन का धन अधर्म से अर्जित था और विदुर का धर्म से। मेरे गुरु श्री रामकृष्ण देव अनेक बार मारवाड़ी व्यापारियों का धन स्वीकार नहीं करते थे और उनके द्वारा लाई गई मिठाई और मेवे भी ग्रहण नहीं करते थे। वो मानते थे कि धन सत्प्रयत्न से नहीं कमाया गया है और उस दान के साथ दाता की अनेक मनोकामनाएं चिपकी हुई हैं। उस धन से खरीदा गया अन्न खाया जाएगा तो उसके अर्जन में किए गए अधर्म का भागी भी होना पड़ेगा। स्वामी ने अपने श्रोताओं की ओर देखा। गुरु नानक देव के संबंध में एक कथा है। वो किसी गांव में गए तो जमींदार ने उनके लिए बहुमूल्य पकवान भेजे। उन्होंने उसके वो पकवान नहीं खाए और एक किसान की दी हुई रोटी खाई। जमींदार को जब ये ज्ञात हुआ तो वो उसका कारण पूछने के लिए नानक देव के पास गए।
नानक देव ने उसका पकवान अपने हाथ में लेकर निचोड़ा। उसमें से रक्त टपकने लगा। तब उन्होंने किसान से रोटी लेकर निचोड़ी। उसमें से दूध निकला। क्या ऐसा संभव है स्वामी जी? धनराज ने कहा, गेहूँ को कोई शक्तिशाली व्यक्ति मुट्ठी में लेकर पीसे तो शायद उसका दलिया बना दे। किंतु पकवान से रक्त और रोटी में से दूध कैसे निकल सकता है? रोटी है, कोई गऊ का थन तो नहीं। संत चाहें तो ऐसा चमत्कार भी कर सकते हैं, स्वामी ने कहा। किंतु तुम वो न मानना चाहो धनराज तो इस कथा का आशय समझो। जमींदार ने किसानों का रक्त चूसकर जो पैसा अर्जित किया था, उससे वो पकवान बने थे और किसान ने अपना पसीना बहाकर वो अन्न उत्पन्न किया था, जिससे रोटी बनी थी। तो दोनों में से किसका अन्न शुद्ध था? किसान का अन्न ही शुद्ध हो सकता है स्वामी जी। तो वही समझ लो, गुरु नानक देव ने यही बात उनको समझा दी। स्वामी ने कहा, किसने भोजन बनाया, किसने परोसा, उसकी जाति महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण है उसका चरित्र, और वस्तुतः महत्वपूर्ण है कि वह भोजन उपार्जित कैसे किया गया। डाकू की कमाई की रोटी खाओगे तो उसके पाप के भागी तुम कैसे नहीं होगे। और तीसरा दोष स्वामी जी? तीसरा है निमित्त दोष। भोजन में बाल, कीड़े या धूल पड़ जाने से निमित्त दोष होता है, उसे तामसिक भोजन कहा गया है। स्वामी ने कहा, यदि इन तीन प्रकार के दोषों से मुक्त भोजन किया जाए तो अवश्य ही सत्व शुद्धि होगी। स्वामी कुछ रुके। इस बात के महत्व को मैं अस्वीकार नहीं करता, किंतु यदि इतना ही पूर्ण सत्य हो तो धर्म बाएँ हाथ का खेल हो गया। यदि पाक साफ भोजन ही से धर्म होता तो फिर प्रत्येक मनुष्य धर्मात्मा बन सकता था। कैसे स्वामी जी? जमालुद्दीन ने पूछा। इस प्रश्न का उत्तर शंकराचार्य से मिलेगा। वो कहते हैं कि आहार शब्द का अर्थ है इंद्रियों द्वारा मन में विचारों का समावेश, आहरण होना या आना। स्वामी बोले, जब मन निर्मल होता है तो सत्व भी निर्मल होता है, इससे पहले नहीं। तो भोजन महत्वपूर्ण नहीं, मन की शुद्धता है? डॉक्टर ने पूछा। तुम्हें जो रुचे वही भोजन कर सकते हो, स्वामी बोले। यदि केवल खाद्य पदार्थ ही सत्व को मल मुक्त करता तो खिलाओ बंदर को जीवन भर दूध भात, देखें तो कि वो एक महान योगी होता है या नहीं।
यदि ऐसा ही होता तो गाय और हिरण भी परम योगी हो गए होते। स्वामी कुछ रुक कर बोले तो समाधान क्या है? आहार के विषय में शंकराचार्य का सिद्धांत ही मुख्य है। ये सत्य है कि शुद्ध भोजन से शुद्ध विचार होने में सहायता मिलती है। दोनों का एक दूसरे से घनिष्ठ संबंध है, दोनों आवश्यक हैं। किंतु त्रुटि यही है कि लोग शंकराचार्य का उपदेश भूल गए हैं। हम लोगों ने आहार का अर्थ भोजन मान लिया है और धर्म को रसोई तक सीमित कर दिया है। चर्चा समाप्त कर स्वामी भीतर जाने के लिए उठ खड़े हुए। एक व्यक्ति ने अत्यंत आतुरता से आकर उनके चरण छुए। स्वामी ने देखा, वो प्रश्नकर्ता धनराज था। मुझे क्षमा करें स्वामी जी, मैं देहाती लठ आदमी हूँ, मूर्ख हूँ, वो बड़ी दीनता से बोला। नहीं जानता कहाँ क्या बोलना चाहिए, पर मेरा भाव दूषित नहीं था स्वामी जी। स्वामी ने बड़े स्नेह से उसके सिर पर हाथ रख दिया। मैं जानता हूँ धनराज, इसकी भोली बातों में मत आइएगा स्वामी जी। कुर्बान अली ने कहा, बड़ा दुष्ट है, बड़े बड़ों के कपड़े उतार देता है। ये अपने भोले मन और तीखी जिह्वा के सहारे सत्य को खोजने निकला है कुर्बान अली। स्वामी का स्नेह तनिक भी कम नहीं हुआ था। प्रातः नौ बजे तक स्वामी अपना स्थान, ध्यान, भजन आदि का क्रम पूरा करने तक पूर्णतः एकांत में रहे। बाहर निकले तो प्रायः चालीस पैंतालीस व्यक्ति उनकी प्रतीक्षा में थे। मध्यान्ह तक उपस्थित जन समूह जमा रहा। स्वामी के मुख को विराम नहीं था। जिस किसी ने जो कुछ पूछा, स्वामी ने उसका तत्काल उत्तर दिया। प्रसंगवश भक्ति उपासना की बात उठी। जगदम्बा का महात्म्य कीर्तन करते करते स्वामी के प्राण इस प्रकार नाच उठे कि मुंह से और कुछ निकला ही नहीं, केवल माँ माँ। पहले उच्च कंठ से, बाद में क्रमशः अति अस्फुट स्वर में। बाह्य प्रदेश छोड़कर वही ध्वनि अंतर के प्रदेश में जा मिली। उनका सर्वांग स्थिर हो गया। दोनों आंखों से अश्रु बह निकले। श्रोता उस भाव दर्शन पर मुग्ध होकर उस मुख को निहारते रहे। स्वामी ने गाना आरंभ किया। उनका मधुर कंठ और नेत्रों के अश्रु भक्तों को बहा ले गए।
मध्याह्न के समय पंडित शंभुनाथ उन्हें भोजन के लिए भीतर लेवा ले गए। भोजन के उपरांत फिर बाहर आकर स्वामी ने देखा कि आसपास के ग्रामों के लोग बैठे उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। स्वामी ने अपने मधुर कंठ से गाया, অমি গেরুয়া বসন অঙ্গেতে পারিয়ে শঙ্খের কুণ্ডল পরি, যোগিনীর বেশে জব সেই দেশে যথায় নিষ্ঠুর হরি। মথুরা নগরে প্রতি ঘরে ঘরে খুঁজিব যোগিনী হয়। यदि কোন ঘরে মিলে প্রাণ বন্ধু বান্ধিব আঁচল দিয়ে, আমি আপনা বান্ধুয়া আপনি বান্ধিব রাখিতে মারিবে কেউ রে। যদি দখে কেউ ত্যাজিব এ জীব নারীবাদ দীব তারে। गाते गाते स्वामी की आंखों में अश्रु बहने लगे। उनकी दृष्टि साधु की तेजस्वी मूर्ति पर गई। स्वामी ने भजन पूरा किया। श्रोताओं में से भी अनेक ने अपनी आंखें पोंछीं। उन्होंने स्वामी को एक प्रवचनकर्ता के रूप में ही देखा था, पर उनका संगीत तो अद्भुत था। उन्होंने स्वामी को एक प्रवचनकर्ता के रूप में ही देखा था, पर उनका संगीत तो अद्भुत था। स्वामी जी, आप तो बहुत अच्छा गाते हैं, धनराज बोला। एक प्रश्न पूछूं? संगीत के विषय में? नहीं, आपके भ्रमण के विषय में। नहीं स्वामी जी, ये जाने कहाँ भटका ले जाएगा, हमें कृष्ण कथा सुननी है, डॉक्टर लश्कर ने कहा। पूछो। स्वामी ने धनराज की ओर देखा। किसी प्रश्न की उपेक्षा नहीं होनी चाहिए। मैं किसी दूसरे नगर में जाता हूं तो पहले वहां अपना कोई संबंधी ढूंढ लेता हूं। जहां अपना कोई नहीं होता वहां जाता ही नहीं। साधुओं के विषय में भी सोचता था कि वो ऐसे ही उठकर कैसे चले जाते हैं। उन्हें चिंता नहीं होती कि वो कहाँ ठहरेंगे, क्या खाएंगे, भिक्षा क्या मिलेगी मिलेगी या नहीं। धनराज ने पूछा। स्वामी मुस्कुराए, कुछ कहा नहीं। आपको देखा तो सोचा कि आप बंगाली हैं, इसलिए किसी बंगाली को खोज लेते होंगे, जैसे यहाँ डॉक्टर साहब हैं। पर आज सोचता हूं कि आप अपने संगीत के भरोसे यात्रा करते होंगे। जहां गाने बैठ जाएंगे वहीं लोग आपके भक्त हो जाएंगे, धनराज ने कहा। वस्तुतः तुम मेरे गायन की प्रशंसा कर रहे हो धनराज, उसके लिए मैं तुम्हारा आभारी हूं, किंतु तुम्हारे प्रश्न का उत्तर भी देना चाहता हूं।
बंगालियों के भरोसे बंगाली समाज का कोई संगठन करता या नेता भ्रमण कर सकता है। संगीत के भरोसे कोई गवैया यात्राएँ कर सकता है। एक संन्यासी तो अपने ईश्वर के भरोसे ही परिव्राजक बनता है। बंगाली कहीं होंगे, कहीं नहीं होंगे। संगीत प्रेमी भी आवश्यक नहीं कि सब स्थानों पर हों, किंतु ईश्वर तो सब कहीं है, एक एक कण में है। लगा जैसे सारी सभा स्तब्ध रह गई। अब तुम अपना प्रश्न पूछो गुरुचरण। स्वामी ने ही उस सम्मोहन को तोड़ा। स्वामी जी, अन्य राक्षसों के विषय में तो पता नहीं, किंतु पूतना को तो कंस ने ही श्री कृष्ण की हत्या के लिए भेजा था। लश्कर ने पूछा, हाँ, क्यों? मेरे मन में बहुत दिनों से एक प्रश्न है कि क्या वो जानता था कि कृष्ण देव की पुत्र हैं? यदि वो जानता तो पूतना सारे नवजात बच्चों का वध करने का प्रयत्न क्यों करती? स्वामी ने कहा, मैं समझता हूँ कि वो निश्चित रूप से नहीं जानता था कि श्री कृष्ण देवकी और वसुदेव के पुत्र हैं। क्यों नहीं जानता था? लश्कर ने कहा, बलराम के विषय में तो सभी जानते थे कि वो रोहिणी के पुत्र हैं और ये किससे छिपा था कि रोहिणी वसुदेव की पत्नी है। रोहिणी के ब्रज में होने की चर्चा तो हमारे ग्रंथों में है, किंतु इस बात का उल्लेख तो कहीं नहीं है कि रोहिणी और बलराम नंद के घर में रह रहे थे। स्वामी बोले, ये तो संभव है कि रोहिणी ब्रज में अपने गोकुल में रह रही हूँ। तो क्या गोकुल भी दो चार थे? धनराज ने पूछा। गोकुल का अर्थ आज की शब्दावली में हुआ गौशाला। मुझे लगता है ब्रज में गोपालन का व्यवसाय था, वहाँ गायों को चराने की सुविधा रही होगी, इसलिए मथुरा में रहने वाले अनेक यादव महानुभावों ने भी अपने गोधन के लिए वृंदावन में अपना गोकुल बना ला बना रखा होगा। उनके सेवक उन गोकुलों में रहकर गो उनके सेवक उन गोकुलों में रहकर गोधन की देखभाल करते होंगे। स्वामी बोले, यदि इस विषय में हम महाभारत का भी ध्यान कर लें तो उसमें पांडवों के वनवास की अवधि में घोष यात्रा की प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण घटना है। घोष यात्रा क्या स्वामी जी? राज्य और धन संपत्ति हार कर जिस समय पांडव दीनहीन होकर वन में रह रहे थे, उस समय दुर्योधन उनको पीड़ित करने के लिए अपने भाइयों और मित्रों के साथ अपने वैभव का प्रदर्शन करने वन में गया था। स्वामी ने उत्तर दिया, उस यात्रा को घोष यात्रा कहते हैं। उसके लिए धृतराष्ट्र से अनुमति लेते हुए दुर्योधन ने कहा था कि वो वन में चरते हुए अपने पशुधन का सर्वेक्षण करने जा रहा है। आप में से जिन लोगों ने महाभारत कथा पढ़ी है, उन्हें ज्ञान होगा कि उस समय कर्ण की प्रेरणा से राजसभा में समंग नाम का एक ग्वाला आया था। उसने कहा था कि इस समय महाराज का गोधन निकट आ गया है। महाराज उसका निरीक्षण कर लें और जिन नए बछड़ों का जन्म हुआ है, उनकी संख्या इत्यादि लिख लें और उन्हें चिन्हित कर लें। हाँ, वहाँ एक ही चित्रण है, पंडित शंभुनाथ ने पुष्टि की। इसका अर्थ यह है कि उस समय राजाओं और अन्य धनी लोगों के गोधन के पालन पोषण के लिए कर्मचारी रखे जाते थे। बहुत संभव है कि ब्रज में भी इस प्रकार के गोकुल हों। वसुदेव का अपना गोकुल भी हो। रोहिणी पहले से उस गोकुल में रहती हो और बलराम अपनी माँ के पास रहते हों। यदि रोहिणी भी नंद के घर ही रह रही होती और वहीं श्री कृष्ण पल रहे होते तो बलराम के साथ उनका भ्रातृत्व देखकर कोई भी समझ सकता था कि श्री कृष्ण वसुदेव के ही पुत्र हैं। वो रोहिणी के पुत्र नहीं थे, अतः वो देवकी के ही पुत्र होंगे। तो फिर स्वामी जी श्री कृष्ण बलराम को दाऊ क्यों कहते हैं? श्री कृष्ण उनकी शिकायत भी यशोदा से ही करते हैं। भैया मोहे दाऊ बहुत खिजायो, तू मोहि को मारन सीखी, दाऊ ही कबहू न खीजै इत्यादि पंक्तियाँ स्पष्ट करती हैं कि श्री कृष्ण और बलराम को भाइयों के समान ही पाला गया। पंडित शंभुनाथ ने कहा, दोनों भाइयों को समान पाला गया, इसका प्रमाण तो कहीं नहीं मिलता। हाँ, कवियों ने श्री कृष्ण के मुख से बलराम के लिए दाऊ संबोधन करवाया है। हम उस समय के चित्र में कुछ रंग अपनी कल्पनाओं से भर सकते हैं, स्वामी ने कहा। नंद वसुदेव के कर्मचारी थे, ऐसा तो मैं नहीं कह सकता, किंतु उन दोनों में किसी प्रकार के घनिष्ठ संबंध अवश्य थे, नहीं तो वसुदेव नंद पर इतना प्रबल विश्वास कैसे करते? वो श्री कृष्ण को उनके पास कैसे छोड़ते और नंद अपनी पुत्री योग माया को उन्हें कैसे सौंप देते? स्वामी ने पंडित शंभुनाथ की ओर देखा। वसुदेव जब श्री कृष्ण को नंद के घर छोड़ने गोकुल गए थे, उन्होंने रोहिणी और बलराम से मिलने का भी कोई प्रयत्न नहीं किया। यदि वो नंद के ही घर पर होते तो ये कैसे संभव था? तो वो अपने गोकुल में उन्हें मिलने क्यों नहीं गए? इसलिए तो कि वो गोपनीयता बनी रहे। जी स्वामी जी।
तो फिर उनमें भाइयों का सा संबंध? धनराज ने पूछा। देखो, एक बात की ओर ध्यान दो, स्वामी बोले। नंद और यशोदा की कोई संतान नहीं है, न श्री कृष्ण से पहले और न श्री कृष्ण के बाद। इसका अर्थ है कि श्री कृष्ण के आने से पहले, अर्थात योग माया के जन्म से पहले, उनके पास कोई संतान नहीं थी। ऐसे में यदि रोहिणी पास ही रहती तो हम मान सकते थे कि बलराम का उनके घर आना जाना रहा होगा। वैसे भी वसुदेव से अपने संबंधों के कारण वो दोनों परिवार कुछ तो घनिष्ठ ही रहे होंगे। बलराम घर के बच्चे के समान वहाँ आता होगा और खेलता रहा होगा। तभी श्री कृष्ण आ गए। यशोदा ने बलराम से उनका परिचय भाई के रूप में ही करवाया होगा और श्री कृष्ण के आ जाने के बाद भी बलराम का वहाँ आना जाना रुका नहीं होगा। रोहिणी श्री कृष्ण को यशोदा का पुत्र ही मानती रही होगी। उनसे वसुदेव की पत्नी के रूप में कभी वहाँ आकर श्री कृष्ण पर अपने मातृत्व का अधिकार नहीं जताया होगा। तो जब रोहिणी ही नहीं जानती थी कि श्री कृष्ण देवकी के पुत्र हैं, ऐसे में बलराम ये रहस्य कैसे जान सकते हैं? नहीं जानते होंगे, धनराज ने सहमति में सिर हिला दिया। अच्छा स्वामी जी, आपका क्या विचार है? क्या यशोदा को मालूम था कि श्री कृष्ण उनके पुत्र नहीं हैं? पंडित शंभुनाथ ने पूछा। स्वामी हंसे, आज सबका कृष्ण कथा पर ही मन आया हुआ है। हाँ स्वामी जी, लश्कर ने कहा। कृष्ण कथा है भी तो मन भावनी, जमालुद्दीन ने कहा। ठीक है, स्वामी बोले, मैं समझता हूँ कि सारे ब्रिज में केवल नंद ही जानते थे कि श्री कृष्ण यशोदानंदन नहीं, देवकी पुत्र हैं। यशोदा भी नहीं। आश्चर्ययुक्त कई स्वर एक साथ उठे। यशोदा भी नहीं, स्वामी बोले। ये कैसे संभव है? पंडित शंभुनाथ ने तर्क किया। माँ कैसे नहीं जानेगी कि जिसे उसने जन्म दिया वो उसका पुत्र नहीं है? थोड़ी कल्पना करनी होगी, स्वामी बोले। यदि यशोदा ये जानती तो क्या वो अपनी पुत्री योग माया के लिए एक बार भी दुख प्रकट नहीं करती? अपनी किसी सखी सहेली के सामने, अपनी किसी कुल वृद्धा के सामने रोना नहीं रोती? अवश्य रोती, पंडित शंभुनाथ बोले। तो क्या सारे गोकुल को ये पता नहीं चल जाता कि यशोदा ने श्री कृष्ण को नहीं, योग माया को जन्म दिया था? क्या श्री कृष्ण का रहस्य रहस्य रह पाता? स्वामी ने उनकी ओर देखा। ये रहस्य बना रहा क्योंकि ये यशोदा को भी ज्ञात नहीं था।
पर यह कैसे संभव हो सकता है स्वामी जी? पंडित शंभुनाथ ने बहुत विनीत भाव से आपत्ति की। मेरी कल्पना कहती है कि ये एक ही स्थिति में संभव है। स्वामी बोले, उस रात बहुत वर्षा हो रही थी। चारों ओर बाढ़ सी आई हुई थी। सब लोग अपने अपने घरों को संभालने में लगे होंगे। यशोदा के पास कोई नहीं था। कोई दासी नौकरानी भी नहीं? धनराज ने पूछा। ये मत भूलो कि वो लोग साधारण गोप थे, गोपाल। श्री कृष्ण छोटे से थे तो भी उनको गाय चराने के लिए जाना पड़ता था। श्री बिल्व मंगलाचार्य ने श्री गोविंद दामोदर स्तोत्रम में लिखा है, प्रभात संचार गतानु गावस्तदर्क्षणार्थ तनयम यशोदा प्राबोधयत पाणितलेन मंदम गोविंद दामोदर माघवेति। प्रभात का समय है। गायें चरने के लिए वन की ओर जा रही हैं। उनकी रक्षा हेतु साथ जाने के लिए यशोदा सोए हुए बाल कृष्ण को थपकी देकर जगा रही हैं। उठो गोविंद, उठो माधव, उठो दामोदर। स्वामी रुके। यदि उनके पास नौकर चाकर होते, चरवाहे और गोप होते तो यशोदा छोटे से कृष्ण को क्यों जगाती? यहाँ बलराम भी नहीं है। नंद या तो किसी और काम में लगे होंगे या फिर वो इतने वृद्ध हैं कि वो वन में गाय चराने नहीं जाते। ठीक है? इससे तो यही लगता है स्वामी जी, धनराज ने कहा। संभव है कि उन लोगों में नौकर चाकर रखने का प्रचलन ही ना हो। आवश्यक होने पर वो स्वयं ही एक दूसरे की सहायता कर लेते हों। स्वामी बोले, ऐसे में जिस रात योग माया का जन्म हुआ है, उस रात ना तो परिवार की कोई स्त्री वहाँ थी, ना कोई पड़ोसन और ना कोई कुटुंबन। संभवतः संध्या समय तक प्रसव का कोई लक्षण ही न हो और रात को जब प्रसव का समय आया, उस वर्षा और बाढ़ के कारण यशोदा को अकेला छोड़कर नंद बाहर निकल ही ना सके हों। वो दोनों घर में अकेले हों। यशोदा की अवस्था भी कुछ अधिक होनी चाहिए और ये उनका पहला प्रसव था। क्यों? अवस्था अधिक क्यों होनी चाहिए? धनराज ने उन्हें टोक दिया। क्योंकि उनके बाद दूसरा प्रसव तो हुआ ही नहीं। स्वामी बोले, यदि उनकी अवस्था अधिक नहीं थी तो फिर दूसरा, तीसरा, चौथा प्रसव क्यों नहीं हुआ? हाँ, ये बात तो है, धनराज चुप होकर बैठ गया।
अधिक अवस्था में पहला प्रसव हुआ हो तो उनका अचेत हो जाना भी कोई असंभव बात नहीं है। उस अचेतावस्था में ही उन्होंने योग माया को जन्म दिया। उसी में वासुदेव आए और श्री कृष्ण को वहां छोड़कर योग माया को ले गए। स्वामी बोले, इसी को कहते हैं हरि लीला। यदि यशोदा ये एकमात्र गर्भ भी धारण न करती, यदि वो योग माया को भी जन्म न देती, तो श्री कृष्ण को दूध कैसे पिलाती? योग माया का जन्म न होता तो कोई भी पूछता कि यशोदा ने गर्भ ही धारण नहीं किया तो श्री कृष्ण कहाँ से आए? तब श्री कृष्ण के जन्म का रहस्य रहस्य कैसे रहता? इसलिए मुझे लगता है कि इस रहस्य को केवल नंद ही जानते थे। स्वामी मौन हो गए। पर स्वामी जी, ये श्री कृष्ण का गोकुल में किसी के भी घर में घुस जाना और किसी के यहाँ भी खा पी आना, ये मेरी समझ में नहीं आया, धनराज ने कहा। तेरी समझ इतनी संकुचित क्यों है धनराज? जमालुद्दीन ने कहा। तू चुप रह मौलवी, धनराज ने उसे डांटा। स्वामी ने हमें बताया है कि भक्तों में एक श्रेणी जिज्ञासु भक्तों की भी है। तू यदि ज्ञानी भक्त है तो मैं जिज्ञासु भक्त हूं, है ना स्वामी जी? स्वामी हंसे। धनराज ठीक कहता है जमालुद्दीन, ये जिज्ञासु भक्त है और इसे वैसा ही बना रहने दो। मुझे तो सारी गोपियों का श्री कृष्ण के प्रति इस प्रकार आसक्त होना ही समझ में नहीं आता। एक और स्वर आया। समझ में आ जाता तो तुम भी गोपी ना हो गए होते। स्वामी हंसे। लो कथा सुनो। सुनाइए स्वामी जी, सम्मिलित उत्साह में सब लोग बोले। नंद यशोदा के पास बैठे बैठे ऊँघ रहे थे कि घर से किसी ने पुकारा, नंद राय, अरे नंद बाबा। नंद ने अपने सिर को झटक कर स्वयं को सचेत किया। बैठे बैठे ही गवाक्ष की ओर देखा। वर्षा रुक गई थी, रात्रि समाप्त हो चुकी थी। उषा के प्रकट होने का पर्याप्त प्रमाण दिखाई दे रहा था। बाहर जीवन की गतिविधि आरंभ होने की भी ध्वनियां आ रही थी। बाहर का द्वार फिर खटका। कोई उनको पुकार भी रहा था। उनकी दृष्टि एक साथ ही यशोदा और कृष्ण पर पड़ी। आंखें मूंदे निष्क्रिय सोए सांवले कृष्ण पर दृष्टि पड़ते ही उनके सारे शरीर में रोमांच हो गया और आंखों में अश्रु आ गए। यशोदा और कृष्ण वो दोनों ही शांत सो रहे थे। कृष्ण यशोदा से चिपका हुआ था। नंद उठे, निकट जाकर ध्यान से देखा। श्वास नियमित था और नाड़ी की गति भी ठीक थी। वो कुछ आश्वस्त हुए। तभी बाहर के द्वार का कुंडा और भी जोर से खटका।
नंद ने बाहरी द्वार खोला। यमुना का जल वहाँ नहीं था, जहाँ उन्होंने रात को देखा था। वो कुछ पीछे हट गया था, किंतु उनके द्वार के सामने की मिट्टी अभी गीली थी। द्वार पर मंगल खड़ा था। यहाँ जल उतर गया, पर मेरे द्वार पर खड़ा है, मंगल ने कहा। रात को तो कई घर आधे पानी में डूब गए थे। जाने इस बार यमुना मैया इतनी रुष्ट क्यों है? गौशाला देख लीजिए और फिर एक चक्कर ग्राम का भी लगा लीजिए। उसे बाद में देखेंगे, नंद बोले। पहले जाकर सबको समाचार दे कि रात यशोदा ने एक पुत्र को जन्म दिया है। पुत्र जन्म? मंगल के चेहरे पर आह्लाद छा गया। ग्राम में सूचना दे और महिलाओं को शीघ्र भेज। नंद रुककर सहसा बोले, क्या कहा तूने? ग्राम में यमुना जल? नहीं, इस समय कहीं जल दिखाई नहीं दे रहा, पर कीचड़। उसकी चिंता नहीं, सूचना दे और फिर गौशाला को देख। मंगल को भेजकर नंद भीतर आए। थोड़ी ही देर में नंद का आँगन गोपियों से भर गया। पद्मा को यशोदा के पास छोड़कर गंगा चाची बाहर आँगन में आ गईं। उनकी भुजाओं में कृष्ण था, जिसे उन्होंने वक्ष से लगा रखा था। नंद राय यशोदा को स्वच्छ कर वस्त्र बदल दिए हैं, तुम भी यशोदा से मिल सकते हो, गंगा चाची ने कहा। वो सचमुच बहुत दुर्बल हो गई है। कह रही थी, चाची यदि मैं ना बची तो मेरे ललना को तुम सब मिलकर पाल लेना। तुम्हें रात्रि को ही मुझे बुला लेना चाहिए था नंदराय। रात को? हाँ, पर रात को बहुत पानी था, आना जाना बहुत कठिन हो गया था। हमारे द्वार पर तो अभी भी घुटनों घुटनों पानी है, चाची ने स्वयं ही कहा। गंगा चाची, ललना हमें भी तो दिखाओ, चंद्रिका ने कहा। वहीं खड़ी रहे अभी, धैर्य तो जैसे है ही नहीं, गंगा ने उसे डांट दिया। मैं कह रही थी नंदराय, यशोदा दूध पिला भी पाएगी या किसी और को सौंप दूं? क्यों, यशोदा बहुत दुर्बल है, नंद चौंके। ऐसी ही दिख रही है, किंतु मरती मरती माँ भी शिशु को दूध पिलाने बैठती है तो जी उठती है। कहो तो एक बार प्रयत्न करके देख लूं। कृष्ण ने आँखें खोल दी और उच्च स्वर में रोया। सबका ध्यान उस ओर गया। देखा हाथ का अंगूठा मुँह में डालने का प्रयत्न कर रहा था। मुट्ठी होठों से टकराकर रह गई थी और अंगूठा मुँह में नहीं जा सकता था। देख तो कैसा उच्च स्वर है, स्वस्थ बालक, गंगा ने कहा। तभी तो यशोदा को ऐसा कष्ट हुआ, पर भूखा है, अभी एक बार भी दूध नहीं पिलाया। आँखें तो देख कैसे बिटर बिटर देख रहा है, ये तो हमारा कमल नयन है, वर्षा ने कहा। अरे भूखा है बेचारा, अंगूठा चूसना चाहता है, मल्लिका बोली।
अच्छा ला चाची, मौसी का नारायण मुझे दे, कृतिका बोली। अरे तनिक ठहर तू, बहुत उत्सुक मत हो। दूध हर माँ के वक्ष में होता है, कोई निराली नहीं है तू। कैसा सलोना है ना, इच्छा होती है हृदय में रख लूँ, इसका नाम तो श्याम सुंदर होना चाहिए। कृतिका बोली, जाया तो यशोदा ने है, पर बालक तो सबके सांझे होते हैं, हम कुछ नहीं होती इसकी। कादम्बिनी बोली, ला दे गंगा बहना मुझे दे, मैं भी तो अपने कलेजे से लगा लूं। बाहर स्त्रियां गा रही थी और नंद भीतर चले आए। कैसी हो यशोदा? ठीक हूं। नंद क्षण भर को झिझके, किंतु फिर पूछ ही बैठे, क्या कह दिया तुमने गंगा चाची को कि वो सब मिलकर ललना का पालन पोषण करें? वहां सब की सब उस पर अपना अधिकार जमाने को तैयार बैठी हैं। बच्चे का बहुत काम होता है, उसे नहलाना धुलाना, दूध पिलाना, सुलाना, उसके कपड़े धोना, इसलिए कह दिया। अब उसे ले भी आओ। चाची कहाँ ले गई? बयार न लग जाए उसे, रात इतनी वर्षा हुई है। यशोदा ने कहा और फिर जैसे उस उसे कुछ स्मरण हो आया। रात किसी को बुला तो नहीं पाए? मैं तो जैसे अचेत ही हो गई थी। किसी को नहीं बुला पाया। तो प्रसव किसने कराया? नारायण ने, नंद बोले। यशोदा कुछ समझ नहीं पाई, किंतु कुछ पूछती उससे पहले ही गंगा चाची आ गई। ले स्तनपान करा, प्रयत्न कर, भूखा है। भूखी तो वो भी है जो बाहर बैठी है। गंगा ने कहा, काहे की भूखी चाची? यशोदा ने हंसकर पूछा। इस श्याम सुंदर को पाने की। गंगा ने कृष्ण को यशोदा के लिटा दिया। कष्ट हो तो भी पिला। दूध ही क्यों, प्राण भी खींच ले मेरे तो उलाहना ना दूंगी। यशोदा बोली, प्राण जितने खींचने थे रात ही खींच चुका, अब दूध पिला। पुत्र जन्म की प्रसन्नता किसे नहीं होगी, और हमने तो बड़ी लंबी बाट जोही है इसकी। फिर देख तो सही, इसका रूप देख, लगता है स्वयं नारायण ही आ गए हैं हमारे पुत्र बनकर। नंद बोले, तो फिर इतने गुमसुम क्यों हो? तेरी चिंता सता रही है। अब तो दोनों जीवित हैं ना? यशोदा मुस्कुराई। हाँ हैं तो। तो अब काहे को मुंह बिसूरते हो? जाओ कुछ गाने बजाने का शगुन करवाओ। विवाह के इतने वर्षों बाद पुत्र का जन्म हुआ है। धन्य हुआ यशोदा का मातृत्व। देखो, दान में कंजूसी मत करना और ना किसी से झगड़ा। प्रभु ने हमारी झोली भरी है तो हमें भी अपनी मुट्ठी कुछ ढीली कर देनी चाहिए।
गोविंद सहाय सरकारी काम से दीवान जी से मिलने गए थे, किंतु उनके चेहरे मोहरे को देखने के पश्चात उन्होंने जैसे सरकारी लबादा उतार दिया। बोले, क्या बात है दीवान जी, स्वास्थ्य ठीक नहीं? क्यों, स्वास्थ्य को क्या हुआ? दीवान जी ने मुस्कुराने का प्रयत्न किया। भला चंगा हूँ। नहीं महाराज, आपके चेहरे पर रोज जैसी चमक नहीं है, कुछ बुझे बुझे से लग रहे हैं। हाँ, मन तो बुझ ही जाता है, दीवान जी बोले। अपने घर को देखो, अपने आसपास देखो, समझ नहीं आता कि हमारा समाज और देश किधर जा रहा है। विदेश से ऐसी आंधी आ रही है कि अपनी सारी भारतीयता तो उड़ती दिखाई देती है। कोई विशेष बात हो गई दीवान जी? खास क्या और आम क्या, दीवान बोले। पड़ोस के एक घर में गमी हो गई। किसी ने कहा जब तक मिट्टी नहीं उठती गीता का पाठ करो। खोज मची तो पांच घरों तक में गीता नहीं मिली। अब बताओ वो कैसा हिंदू घर जिसमें गीता ना हो। पहले भी कोई प्रत्येक घर में गीता पढ़ी जाती हो, ऐसी बात नहीं है, पर घर में ग्रंथ तो होना ही चाहिए, वक्त ज़रूरत काम आए। ग्रंथ हो भी तो कोई पढ़ेगा कैसे? गोविंद सहाय ने भी जैसे निश्वास छोड़ा। लोगों में होड़ मची है कि अंग्रेजी पढ़ेंगे, जब कोई संस्कृत पढ़ेगा ही नहीं तो गीता होगी भी तो क्या कर लेगा। इन्हें तो गीता भी अंग्रेजी में ही चाहिए होगी। आगे समय और भी खराब आ रहा है, दीवान जी बोले। राजा महाराजा अंग्रेजी पढ़ेंगे तो प्रजा भी वही पढ़ना चाहेगी। बड़े लोगों के बच्चे तो मेयो कॉलेज में पढ़ते हैं, वहाँ पढ़कर वो पूरे अंग्रेज हो जाते हैं। जो कसर होती है ये विलायत जाकर पूरी कराते हैं। अब हमारे महाराज ही हैं, उनमें क्या कोई रह गई है राजपूतों वाली बात? सपने में भी अंग्रेजी बोलते हैं, पानी की जगह मदिरा पीते हैं, हर बात में अंग्रेजों से होड़। दीवान रुके। एक बात बताऊं लाला, यदि भाषा उठ गई तो धर्म भी उठ जाएगा। एक भाषा समाप्त हो जाती है तो उसमें लिखा सारा साहित्य भी लुप्त हो जाता है। और मुझे कष्ट ये है कि ये सब हमारे अपने राजाओं के हाथों हो रहा है, उन्हें कोई रोक नहीं सकता। दीवान जी, बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ? अरे आपकी बात का क्या बुरा मानना, कहिए।
अलवर में एक संत आए हुए हैं, बड़े ज्ञानी हैं, अंग्रेजी भी बहुत अच्छी जानते हैं, इसलिए उन्हें कोई पोंगा पंडित नहीं कह सकता। कृष्ण कथा ऐसी सुंदर कहते हैं कि वृंदावन ही सजीव हो जाए, और गीता की बात करते हैं तो मूर्ख को भी समझ आ जाए। दुर्गा माता और भारत माता को एक ही मानते हैं। दीवान रामचंद ने ध्यान से गोविंद सहाय की ओर देखा। अंग्रेजी बोलने वाला हिंदू संत, राष्ट्रीयता और अध्यात्म को जोड़ने वाला संत, कहाँ देखा आपने उसे? पिछले सप्ताह तक तो मेरे ही घर में थे, तब तो आपने उनकी चर्चा नहीं की थी।
कोई संयोग ही नहीं बना। आज भी यदि ये सरकारी काम मुझे आपके पास न लाता और आप मुझे इस प्रकार अवसाद में डूबे न लगते तो शायद ही ये चर्चा हो पाती। संयोग से ये बातें हो गईं। तो अब कहाँ है वो? उनकी कथा वार्ता सुनने अधिक लोग आने लगे, जगह कम पड़ने लगी तो वो सबकी सम्मति से पंडित शंभूनाथ के घर चले गए। चले क्या गए, उनके ठहरने की व्यवस्था वहाँ कर दी गई। उनके यहाँ कोई विशेष सुविधा है क्या? हाँ, सुविधा तो है, मकान बड़ा है, परिवार छोटा। शंभूनाथ जी सेवानिवृत्त हैं, दिन भर घर में रहते हैं। आपको लगता है कि वो संत हमारे समाज को कुछ बदल पाएँगे? समाज के विषय में तो मैंने कुछ सोचा ही नहीं, झूठ क्यों कहूँ? गोविंद सहाय बोले, पर वो अध्यात्म की साक्षात मूर्ति हैं, किंतु अंग्रेजों की कोई बात उनमें नहीं है। किसी हिंदू संन्यासी में अंग्रेजी की सी क्या बात हो सकती है गोविंद सहाय? किसी हिंदू संन्यासी में अंग्रेजों की सी क्या बात हो सकती है गोविंद सहाय? क्या पता दीवान जी, गोविंद सहाय हंस पड़े। पहले किसी ने कहाँ सोचा था कि भारतीय राजा में अंग्रेजों की कोई बात हो सकती है, पर हो गई ना। हमारे स्वामी जी तो ऐसे हैं कि उनके चारों ओर जैसे धर्म प्रेम, देश प्रेम और ईश्वर प्रेम भंवरे डालता चलता है। आपने उनसे दीक्षा तो नहीं ले ली? गोविंद सहाय हंसे। मैंने उनके चरण पकड़ लिए। वो जितना मना करते मैं उतना ही लिपटता गया। अंत में हार कर उन्होंने मुझे दीक्षा दे दी। मैंने हरबख्श फौजदार से चर्चा की तो वो भी पीछे लग गए। उन्होंने भी उनसे नाम दीक्षा ली है। आपने कहा कि स्वामी जी ने हार कर आपको दीक्षा दी? जी।
इसका क्या अर्थ है? क्या उनकी रुचि शिष्य बनाने में नहीं है? नहीं। उनका कहना है गुरु को शिष्य का सारा बोझ ढोना पड़ता है, उससे गुरु की तपस्या की हानि होती है। गोविंद सहाय बोले, पर मैंने उनका पीछा नहीं छोड़ा। लाला गोविंद सहाय, ये उस संन्यासी का पाखंड तो नहीं है? नहीं दीवान जी, आप एक बार उनके दर्शन कर लें, आप स्वयं ही समझ जाएँगे कि वो कैसे सात्विक पुरुष हैं। उनके मन में रत्ती भर भी स्वार्थ नहीं है। मैंने तो आज तक ऐसा आदमी नहीं देखा जिसके मन में स्वार्थ ही ना हो। संसार तो स्वार्थ का घर है। तो आप स्वामी जी से मिल लें, गोविंद सहाय बोले। बल्कि मैं तो सोच रहा था कि आप उनको महाराज से भी मिलवा दें। संभव है कि वो महाराज मंगल सिंह के इस अंग्रेजियत के रोग का उपचार कर सकें। दीवान ने चमक कर गोविंद सहाय की ओर देखा। क्या कह रहे हो लाला जी? कोई भूल हो गई तो क्षमा करें दीवान जी, किंतु मैं जब से उनसे मिला हूं तब से यही सोच रहा हूं कि इस विदेशियत के रोग की वो रामबाण औषध हैं। सांसारिक भोगों के रोग की भी वो अचूक औषधि हैं। वो एक प्रवचन में जो कुछ कह देते हैं वो संसार एक शताब्दी में भी कभी आपको नहीं दे सकता। दीवान रामचंद चुप बैठे कुछ सोचते रहे। गोविंद सहाय उनकी ओर देखते रहे। अंततः गोविंद जी ने सिर उठाया। मैं सोचता हूं कि दीक्षा लूं या ना लूं, किंतु एक बार स्वामी जी से मैं भी मिल ही लूं। स्वामी आकर अपने आसन पर बैठ गए तो जमालुद्दीन उठकर धीरे से उनके पास आया। स्वामी जी, मेरी बड़ी इच्छा है कि कल आप मेरे घर पर भोजन करें। इससे पहले कि स्वामी कुछ कहते, जमालुद्दीन पंडित शंभुनाथ के पास पहुंच गया। पंडित जी, मैं ऐसा इंतजाम कर दूंगा कि आपको कोई ऐतराज नहीं होगा। पर मैंने तो अभी कोई आपत्ति नहीं की, शंभुनाथ ने हंसकर कहा। आपने आपत्ति की तो नहीं, पर मैं सोचता हूं कि स्वामी जी तो सन्यासी हैं, उन पर जात पात का कोई बंधन नहीं है, किंतु आपको आपत्ति हो सकती है। तो आप क्या प्रबंध करेंगे मौलवी साहब कि मुझे आपत्ति ना हो? मैं सारा सामान मेज कुर्सियां तक ब्राह्मणों के द्वारा धुलवा दूंगा। ब्राह्मणों के घरों से लाए गए बर्तनों में ब्राह्मणों द्वारा भोजन पकाया जाएगा। ये क्या प्रबंध हुआ मौलवी साहब? स्वामी मुस्कुरा रहे थे। ब्राह्मण ब्रह्मा को पाने का प्रयत्न करने के स्थान पर मेज कुर्सियां धोएगा, रसोई करेगा।
ये तो पंडित जी का मन भावन प्रबंध है स्वामी जी, जमालुद्दीन ने कहा। मैं पास भी नहीं फटकूंगा, ये यवन बस दूर से देखता रहेगा। आप स्वामी जी को मेरे घर पर भोजन करने की इजाज़त दे दीजिए। स्वामी कुछ विस्मित थे। निमंत्रण उनके लिए था और अनुमति पंडित शंभूनाथ से ली जा रही थी। पर शायद जमालुद्दीन ने ठीक मार्ग पकड़ा था। आपत्ति स्वामी की ओर से नहीं, पंडित शंभूनाथ के द्वारा ही होने वाली थी। पंडित शंभूनाथ ने जमालुद्दीन की वो दीन मुद्रा देखी तो भाव विह्वल होकर उसका हाथ पकड़कर प्रेम से सहलाया। इन परिस्थितियों में तो मौलवी साहब, स्वामी जी ही क्यों, मैं भी आपके घर भोजन करने चलूंगा। स्वामी की चिंता दूर हो गई। जमालुद्दीन की ये दीनता उन्हें भी कहीं दूर तक छू गई थी। यदि कहीं शंभूनाथ उसे मना कर देते तो स्वामी को तनिक भी अच्छा नहीं लगता। जमाल, स्वामी ने पुकारा, ये सारा प्रबंध पंडित जी के लिए ही करना, मेरे लिए इनमें से कुछ भी आवश्यक नहीं है। अरे भाई, मैं तो समझ ही नहीं पा रहा कि पूतना वध को बीच में ही छोड़कर आप लोग ये ब्राह्मण भोज कैसे करने लगे, धनराज ने कहा। ठीक है ठीक है, स्वामी हंसे। धनराज ठीक कह रहा है, पहले पूतना वध। बैलगाड़ी पर एक व्यक्ति हरा चारा ला रहा था। मार्ग में पूतना खड़ी थी। सुनो गाड़ी वाले, पूतना ने कुछ इठलाकर उसे पुकारा। कहाँ जाएगी गोरी? व्यक्ति ने उसकी ओर देखा। पूतना तुनक कर बोली, तेरे घर जाने को नहीं ठाड़ी मैं यहाँ। नंद मेहर का घर कौन सा है? व्यक्ति मुस्कुराया, गाड़ी पर आ जाए तो मैं पहुंचा दूं, नहीं तो सूधी चली जा। जहां गांव की गोरियों का जमघट दिखे उसे ही नंद बाबा का घर मान लेना। उसे मुंह चिढ़ाकर पूतना आगे बढ़ गई। वन की ओर से चरवाहे गायों को चराकर लौट रहे थे। दूसरी ओर से अनेक गोपियां सिर पर मटकियां उठाए आ जा रही थी। कुछ दही बेचकर लौट रही थी, कुछ यमुना से पानी भर कर ला रही थी। अपने घर के ओसारे में यशोदा दही मथ रही थी। गंगा दूध की बाल्टी लेकर आई और पास खड़ी हो गई। यशोदा ने पद्मा की ओर देखा तो पद्मा ने भी निकट आकर मथानी पकड़ ली। क्या कर रही हो नंद रानी, थक जाओगी, अभी मंद हो, अभी से इतना परिश्रम मत किया करो, उठो। पद्मा ने यशोदा को उठाकर चारपाई पर लिटा दिया। तभी हंसती खिलखिलाती हाथ में मटकियां पकड़े दो तीन गोपियां हुल्लड़ सा मचाती घर घुस आईं। कान्हा कहाँ है? पालने में है, पद्मा ने कहा। क्यों?
उन्होंने पद्मा के प्रश्न का उत्तर नहीं दिया। पालने के पास जाकर खड़ी हो गई। सो रहा है क्या? गाय चराने गया था ना, सो थक कर सो रहा है, पद्मा बोली। अब तुम जगह मत दीजो। धत, एक गोपी ने कहा। तो और क्या, गंगा ने कहा। तुम क्या कर आई? कर क्या आई? दही बेचने गई थी, कुछ खा आई, कुछ सैया को खिला आई। गोपियां हुल्लड़ मचाती हुई बाहर चली गईं। तेरे कान्हा ने तो सारे गोकुल पर जादू कर रखा है। उन गोपियों को क्या कहें, इस पद्मा को ही देखो, घर में पैर ही नहीं टिकता इसका। गंगा ने कहा, तो चाची तुम ही क्यों भोर होते ही नंद मेहर के घर चली आती हो, कान्हा के लिए ही तो। तभी पूतना ने आंगन में प्रवेश किया। सबकी दृष्टि उसकी ओर उठ गई। पूतना आकर पालने के पास रुक गई और कृष्ण को निहारने लगी। कौन है रितु? गंगा ने उसे घूर कर देखा। तेरे लल्ला की धाय हूं, पूतना बहुत मधुर कंठ से बोली। यशोदा हंस पड़ी। गोकुल में पहले ही कम थी कि तू एक और आ गई, कहाँ से आई? कहीं से भी आई हो, पद्मा बोली। नहीं चाहिए धाय हमें। धाय न मान गाय मान, पूतना बोली। दूध पिला दूंगी लला को। चल हट नी गोड़ी, पद्मा ने उसे डांटा। हमें ना धाय चाहिए ना गाय। पूतना ने प्रतीक्षा नहीं की, तत्काल श्री कृष्ण को उठा लिया। क्या कर रही है रीत तू मुँह झौंसी? पद्मा ने उसे डांटा। अरे तू इतना उफन रही है, लल्ला को जी भर कर देख तो लेने दे, पूतना बोली। बड़ी आस लेकर आई हूं। पद्मा रुक नहीं पाई। वो उससे श्री कृष्ण को छीनने के लिए लक्ष्य लेकर आगे बढ़ी। यशोदा को अच्छा नहीं लगा। उन्होंने संकेत से पद्मा को मना लिया। पूतना कृष्ण को अपनी भुजाओं में लिए हुए यशोदा के निकट दीवार का सहारा लेकर भूमि पर बैठ गई। उसने कृष्ण को आंचल में ढक लिया। पद्मा ने क्रोध से उसकी ओर देखा। ये नहीं मानती। पूतना ने हाथ के संकेत से उसे मना लिया। तू इतनी मरखनी क्यों है री? चिल्ला मत, लल्ला जाग जाएगा। पद्मा अपनी चिबुक पर उंगली धरे सोचती रही। कैसी है ये लुगाई, न मानती है न छोड़ती है।
पूतना ने अपने आंचल के ओट से कृष्ण को अत्यंत दुलार से देखा। उसे अपने वक्ष से लगा लिया। वक्ष से दूध नहीं उतरा तो उसकी आँखों में क्रूरता प्रकट हुई। कृष्ण की आँखों में नटखट भाव था और अधरों पर चंचल मुस्कान। सहसा पूतना के चेहरे पर व्याकुलता प्रकट हुई। वो जैसे कृष्ण को अपने वक्ष से दूर करना चाह रही थी, किंतु कृष्ण के चेहरे पर एक प्रकार की दृढ़ता थी। पूतना के चेहरे पर क्रमशः पीड़ा के लक्षण प्रकट हुए। उसके हाथ शिथिल हो गए। कृष्ण जैसे उसके हाथों से गिरने को हुए। पद्मा ने दौड़कर कृष्ण को थाम लिया। पूतना क्रमशः अचेत हो गई। पद्मा ने कुछ चकित होकर कहा, देख चाची तो इसे क्या हो गया? गंगा दौड़ गई, उसका परीक्षण किया। पद्मा कृष्ण को अपने साथ चिपकाए डरी सी आकर यशोदा के निकट खड़ी हो गई। क्या हुआ चाची? ये तो तेरे कान्हा को अपने प्राण ही पिला गई। हाँ, ये तो अब मेरी समझ में आया। धनराज को कुछ संतोष हुआ। नहीं तो मैं भी कहूँ कि कोई कैसे किसी के घर में घुसकर उसके बच्चे को दूध पिलाने लगेगा। पर स्वामी जी, क्यों? क्या अब भी कोई कसर बाकी रह गई? जमालुद्दीन ने हंसकर पूछा। हाँ, कसर तो रह गई ना, धनराज बोले। तुमने स्वामी जी को तो भोजन के लिए बुलाया, पंडित जी को भी बुलाया, पर हमें नहीं बुलाया। कसर रह नहीं गई? तुम भी आ जाओ। जमालुद्दीन प्रसन्न हो उठा। स्वामी जी, कथा को थोड़ा सा आगे बढ़ाएँ, डॉक्टर लश्कर ने कहा। श्री कृष्ण सबके घर से मक्खन कैसे खाते थे? जब सारे घर ही उनके हैं तो स्वामी जी ने कहा, अच्छा सुनो। तीन वर्ष के कृष्ण की बांह थामे पद्मा ने अपने घर में प्रवेश किया। उसके सिर पर खाली मटकी थी। वो दही बेचकर लौटी थी। आँगन में एक गाय सानी खा रही थी और पद्मा का पति धर्मदत्त उसका दूध दूह रहा था। पद्मा कुछ आवेश में उसकी ओर बढ़ी। आज फिर गैया को चराने नहीं ले गए, सूखी सानी पर डाल दिया। अरे तू समझती क्यों नहीं, वन में कैसे कैसे पशु हैं, कोई एक आफत है? धर्मदत्त बोला, आफत वन में नहीं, तेरे मन में है। मैं उधर दही बेचने जाती हूँ और तू खाट पर पड़ा रहता है। आलसी है तू प्रथम कोटि का, शरीर को कष्ट देना नहीं चाहता।
सारा ग्राम ले जाता है अपनी गायों को च... सारा ग्राम ले जाता है अपनी गायों को चराने। एक तेरे ही लिए वन में आफत है। पद्मा ने उसे डांटा। कृष्ण ने उन्हें लड़ते देखा तो रोने लगे। पद्मा का ध्यान उनकी ओर गया। क्या हुआ कान्हा? घर जाऊँगा, कृष्ण ने ठुमकते हुए कहा। ओहो, ये भी तेरा ही घर है रे, पद्मा ने उन्हें मनाया। नहीं, मैं मैया के पास जाऊँगा। तू समझता क्यों नहीं कान्हा, मैं भी तेरी मैया हूँ। यशोदा के साथ हम सबने मिलकर पाला है तुझे। उसने कृष्ण को गोद में उठा लिया। अब तू अकेली यशोदा का ही हो जाएगा। कृष्ण वैसे ही रोते रहे। मैया मक्खन देती है तो मैं भी दे देती हूँ ना। पद्मा आँगन पार कर बरामदे में आई। कृष्ण को गोद से उतार कर भूमि पर खड़ा कर दिया और छींके में से मक्खन की मटकी उतारी। हाथ से मक्खन निकालकर कृष्ण के मुँह की ओर ले गई। ले, खा। धर्मदत्त के मुँह का स्वाद जैसे कसैला हो गया। वो दूध की बाल्टी लेकर पास आकर खड़ा हो गया। मुझे तो रोटी सूखी ही निगलवा दो। पड़ोसी, मुझे तो रोज, मुझे तो रोटी सूखी ही निकलवा दी। पड़ोसी के छोरे के लिए मक्खन है तेरे पास, मेरे लिए ही नहीं है। पद्मा ने उसे तीखी दृष्टि से देखा। ये कान्हा तुझे पड़ोसी का छोरा दिखता है, मैं इसकी मैया नहीं हूँ? धर्मदत्त जैसे डर गया। कुछ समझ नहीं आया कि क्या कहे। तू तो मेरी भी मैया है, मेरी अम्मा। मुझे तो इस छोरे का गोरख धंधा ही कुछ समझ में नहीं आता। तो फिर चुप रहा कर, तो फिर चुप रहा कर। जिसे गोदी में लेकर त्रिलोकी का सुख मिलता है, उसे पड़ोसी का छोरा कहता है दाढ़ी जार। उसका ध्यान फिर कृष्ण की ओर गया। ले खा कान्हा, कृष्ण ने ठुमक कर कहा, आपे आपे खाऊँगा। पद्मा ने कृष्ण के सम्मुख अपनी हथेली फैला दी। ले, अपने आप खा। कृष्ण नहीं माने, बोले मटकी से खाऊँगा। पद्मा परमानंद की स्थिति में हँसी, ले बाबा, तू मटकी से खा, तू सारी मटकी खा ले। पद्मा ने मटकी उसकी ओर सरका दी। कृष्ण रोते रोते हंस पड़े। आँखों में अश्रु की बूंदें उभर आईं। अपने हाथ से मटकी में लेकर मक्खन खाकर जैसे तृप्त होकर पद्मा की ओर देखा। तुम तो बहुत अच्छी हो पद्मा। धर्मदत्त अब तक चुप था, अब चिढ़कर बोला, मुझे ऐसे ही मक्खन खिलाए तो मैं भी कहूँगा तू तो बहुत अच्छी है पद्मा। पद्मा की दृष्टि कठोर हो गई। चुप रहे तू। धर्मदत्त सहम गया।
धर्मदत्त सहम गया, पर पद्मा का ध्यान ही उसकी ओर नहीं था। उसने कृष्ण को देखकर रुष्ट होने का अभिनय किया। पद्मा नहीं मैया बोल बोल मैया। उसने कृष्ण को गुदगुदाया, बोल मैया। कृष्ण के मुंह पर मोहिनी मुस्कान आ गई। पद्मा मैया। पद्मा जैसे निहाल हो गई। कृष्ण को गोद में उठाकर चूम लिया और फिर अपने वक्ष में भौचक भींच कर परम आनंद की स्थिति में अपनी आंखें बंद कर ली। तू समझता क्यों नहीं बावरे? गोकुल की प्रत्येक माँ का पुत्र है तू, और गोकुल का प्रत्येक घर तेरा ही घर है। कृष्ण ने पद्मा को देखा और उनके अधरों पर अत्यंत नटखट सी क्रीड़ामयी मुस्कान प्रकट हुई, जो खिलखिलाहट बनकर सारे चेहरे पर फैल गई। स्वामी ने कथा समाप्त की। आंखें बंद कर प्रभु का ध्यान किया। अपनी दोनों हथेलियों से अपनी आंखों और चेहरे को मला। शिव शिव। किसी ने उनके चरणों को स्पर्श किया। स्वामी ने आंखें खोली और उस व्यक्तित्व को देखा। ये अलवर राज्य के दीवान हैं स्वामी जी। शंभुनाथ ने उनका परिचय करवाया। मेजर रामचंद्र जी। प्रभु आपका कल्याण करें, स्वामी बोले। तो बात राजपुरुषों तक पहुंच गई। पुष्प की सुगंध फैलते देर ही कितनी लगती है स्वामी जी। वैसे तो डॉक्टर लश्कर भी अलवर राज्य के राजपुरुष ही हैं, जिन पर आपके अलवर राज्य में प्रवेश करने की कृपा की, जिन पर आपने अलवर राज्य में प्रवेश करने की, जिन पर आपने अलवर राज्य में प्रवेश करते ही कृपा की। दीवान बोले, ये हमारा सौभाग्य है कि आपने हमारे राज्य और नगर को अपनी चरण धूलि डालने योग्य समझा। कैसे आए दीवान जी? वैसे तो आपके दर्शन करने आया था स्वामी जी, दीवान बोले, किंतु आपके मुंह से कृष्ण कथा सुनकर लोभ बढ़ गया है। इच्छा है कि आपकी चरण धूलि मेरे घर को भी पवित्र करे। क्यों, साधु को परखना चाहते हो? दीवान स्तब्ध खड़े होकर दीवान स्तब्ध खड़े रह गए। मुंह से एक शब्द भी नहीं निकला। स्वामी हंसे। उसमें ऐसा कोई दोष भी नहीं है दीवान जी, जो आप इस प्रकार अवाक हो गए। मेरे गुरु कहते हैं, साधु को परखो, दिन में परखो, रात में परखो। वो ये भी कहा करते थे कि धार्मिक होने का अर्थ मूर्ख होना नहीं है। आप भी अपनी बुद्धि से परखिए कि ये साधु अपने राज्य में आकर कहीं कोई षड्यंत्र तो नहीं कर रहा, कि ये साधु आपके राज्य में आकर कोई षड्यंत्र तो नहीं कर रहा। मुझ पर दया करें स्वामी जी। दीवान ने अपना माथा भूमि पर टिका दिया।